सब्सक्राइब कीजिए Gulshad Ansari चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलें और आप कोई भी वीडियोज़ मिस ना कर पाएँ।
इस वीडियो से मैं एक न्यू सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहा हूँ corona renderer की। इस वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे बिल्कुल स्क्रैच से corona renderer को हम कैसे यूज़ करेंगे 3ds max में और उसके सारे पैरामीटर्स को भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसका इंटरफेस देख लेते हैं। यहाँ पर जब आप इंस्टॉल कर लेंगे corona renderer तो ये ये टूल बार ओपन हो के आएगी। अगर ये टूल बार शो नहीं हो रही तो आप कहीं पर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना होता है corona ऑफिशियल टूल बार। उसके बाद ये टूल बार ओपन हो जाएगी और यहाँ पर ये कुछ मोस्ट यूज़ टूल्स हैं जो सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, ये उस तरह के टूल्स हैं और इसको हम स्टार्ट करेंगे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट्स के है, यहाँ पर ये सन है, corona सन। यहाँ पर अगर देखते हैं कैमरा है, स्केटर है, बहुत सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हैं show corona virtual frame buffer, अगर इस पर आप क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे ये इसका फ्रेम बफर है corona का। और यहाँ पर इसमें हम ये सारी चीज़ें आगे देखने वाले हैं, इन सब चीज़ों को, इन सब का क्या यूज़ होता है। तो सबसे पहले तो ये टूल बार आ जाएगी आपके पास और आपको यहाँ पर सेटअप में जाना है, रेंडर सेटअप यहाँ पर क्लिक करेंगे या F10 press करेंगे। मैंने यहाँ पर क्लिक किया। उसके बाद अब यहाँ पर देखेंगे हम यूज़ कर रहे हैं corona 5 हॉटफिक्स 2 और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है corona renderer. अगर आपने कोई दूसरा रेंडर इंजन इंस्टॉल किया है जैसे vray या कोई और दूसरा, तो यहाँ पर आपको उसको यूज़ सेलेक्ट नहीं करना है, आपको corona renderer को सिलेक्ट करना है। और नीचे अगर जाएंगे तो यहाँ पर कॉमन पैनल में यहाँ पर नीचे जाएंगे, असाइन रेंडरर पर आपको देखना है, ये यहाँ पर प्रोडक्शन में corona का नाम आना चाहिए और नीचे मटेरियल लाइब्रेरी में ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद कॉमन पैनल वैसा ही है जैसा दूसरे रेंडर इंजन इंजन में आता है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे ये सब वही चीज़ें हैं। बात आती है सीन, यहाँ पर सीन में ये कुछ यहाँ पर ये ग्लोबल सेटिंग्स अगर आप देखते हैं, यहाँ पर ये पासिस लिमिट्स हैं, कितनी आपको पासिस करनी है रेंडर की, यहाँ पर टाइम दे सकते हैं या यहाँ पर नॉइज़ लेवल दे सकते हैं। ये हम सब डिटेल्स में नेक्स्ट वीडियोज़ में सीखने वाले हैं। अभी मैं यहाँ पर कुछ भी सेटिंग को चेंज नहीं कर रहा हूँ, सब एज it is रखता हूँ जैसे सेटिंग है। यहाँ पर कैमरा पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये कैमरा की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, यहाँ से हम कुछ कैमरा का चेंज करा सकते हैं अगर कराना चाहते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे डेप्थ ऑफ फील्ड वगैरह काफ़ी सेटिंग्स हैं जो आगे सीखेंगे हम। परफॉर्मेंस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये ग्लोबल इल्यूमिनेशन एक्सेट्रा है मतलब, लेकिन इतनी ज़्यादा सेटिंग्स नहीं है जैसे vray रेंडर में होती है, बहुत ज़्यादा सेटिंग्स होती है, इसमें नॉर्मल सी ही सेटिंग है।
और हम इन सब चीज़ों को आगे स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। अभी मैंने कुछ भी सेटिंग को सेलेक्ट नहीं किया है। अभी मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ विड्थ, जो मेरे फ्रेम से फ्रेम की विड्थ और हाइट है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे विड्थ 640 और ये इतना है बस, और कुछ को मैंने अभी चेंज नहीं किया है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे मैंने एक नॉर्मल सा सीन बनाया है जिसमें मेरे पास कोई भी लाइटिंग नहीं है। एक प्लेन बनाया है और एक स्फेयर लगाया है मैंने बस इसमें यहाँ पर। और इसको सेट करके अपनी जगह पर यहाँ पर मैंने इसको क्लिक करते हैं, अगर होम बटन पर मैंने इसको सेट करा लिया, मैंने कोई कैमरा क्रिएट नहीं किया इसमें। तो मैंने इसको सेट करके आपको यहाँ पर क्या करना है, होम बटन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसको सिलेक्ट करना है, सेट करना है यहाँ पर set current view as home, तो इस पर सेट हो जाएगा। अगर आप जूम इन जूम आउट करते हैं तो फिर जब आप कभी भी होम पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर सेट हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे शो corona VFB यानी कि वर्चुअल फ्रेम बफर, तो यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर हम रेंडर पर क्लिक करके डायरेक्ट रेंडर स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर आप इस पर क्लिक करके रखेंगे थोड़ी सी देर के लिए तो यहाँ पर स्टार्ट IR यानी कि इंटरेक्टिव रेंडर या रिज्यूम लास्ट जो पुराना रेंडर है उसको रिज्यूम कर सकते हैं, और भी है नीचे ऑप्शंस। तो अगर आप स्टार्ट IR करते हैं तो ये इंटरेक्टिव रेंडर स्टार्ट हो जाएगा, या फिर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं अगर रेंडर सेटअप पर और यहाँ पर जाते हैं सीन में, आप यहाँ पर क्लिक करते हैं स्टार्ट इंटरेक्टिव, आप यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं। अगर फ्रेम बफर यहाँ पर शो नहीं होता तो रेंडर सेटअप से भी आप शो VFB पर क्लिक करके भी इसको शो करा सकते हैं। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे शो VFB तो तब भी ये फ्रेम बफर ओपन हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पर इसको ओपन करा कर और स्टार्ट IR पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर rendering चल रही है, लेकिन कोई भी लाइटिंग नहीं है क्योंकि अभी हमने कोई लाइट्स क्रिएट नहीं की। तो इस वीडियो में हमने इसके बारे में देखा और नेक्स्ट वीडियो से हम इसमें लाइट्स क्रिएट करेंगे, corona लाइट्स को कैसे यूज़ करना है और उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि हम नेक्स्ट वीडियो से इसमें आगे लाइट्स को लगाने वाले हैं। साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गरीबों की मदद करें। नेक्स्ट वीडियो में हम corona लाइट स्टार्ट करेंगे।